संसद के शीतकालीन सत्र में विपक्षी सांसदों के धड़ाधड़ निलंबन से हर कोई हैरान है। सत्र के ग्यारहवें दिन विपक्ष के 78 अन्य सांसदों को भी सस्पेंड कर दिया गया, जिसमें पहले Lok Sabha से 33 सांसदों को निलंबित किया गया और फिर Rajya Sabha से 45 सांसदों को पूरे सत्र के लिए बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। इससे पहले 14 दिसंबर को भी कुल 14 सांसदों को सस्पेंड किया गया था, जिसमें 13 Lok Sabha और एक Rajya Sabha के सांसद शामिल थे। इसके अलावा पूरे सत्र की बात करें तो कुल बानवे सांसदों को अब तक सदन से बाहर किया जा चुका है। लगातार हो रहे सस्पेंशन को लेकर विपक्ष में भी आक्रोश देखा जा रहा है। सदन के बाहर सांसद प्रदर्शन करते हुए नजर आए हैं। आपको बता दें कि विपक्ष मांग कर रहा है कि संसद में हुई घुसपैठ को लेकर केंद्रीय गृह मंत्री amit shah संसद के दोनों सदनों में बयान दें और सरकार इस मसले पर विस्तृत चर्चा भी करवाए। विपक्ष का तर्क है कि प्रधानमंत्री जी अखबार को इंटरव्यू दे रहे हैं, गृह मंत्री जी टीवी चैनलों को इंटरव्यू दे सकते हैं तो सदन में बयान क्यों नहीं दे सकते, जबकि दूसरी तरफ सरकार इस मसले पर विपक्ष द्वारा राजनीति करने का आरोप लगा रही है।
नेता सस्पेंड, हाँ मैं भी सस्पेंड हो चुके हैं। सुबह से और कई दिनों से हमारा मांग बड़ा सीधे मांग कि एक तो ये कि हमारे जितने एमपीज को निलंबित किए गए हैं उनको बहाली हो और सदन में आकर हमारे गृह मंत्री एक बयान दे। जो बयान सदन की बाहर रोजाना देते हैं, टीवी की सा-, सामने बैठ के सारे देशवासियों की सुनाते हैं, उसमें से कुछ सदन के अंदर आकर वो कहे और हमारे सबको और देशवासियों को अवगत कराएँ कि अगले तारीख में सदन के और इसके साथ साथ देश की सुरक्षा के लिए सरकार क्या क्या कदम उठा रहे हैं।
देखिए, देश आज साफ-साफ देख रहा है कि पार्लियामेंट के अंदर कैसे बुलडोजर चलाया जा रहा है। ये कुछ नहीं है, ये विरोधियों को रोकने का ये एक प्रक्रिया है, विरोधियों को कुचलने का एक प्रक्रिया है और सिर्फ amit shah जी को उनके विफलताओं को बचाने के लिए एक बुलडोजर चला रहे हैं विपक्ष पर, जनप्रतिनिधियों पर और जनता के अधिकारों पर। वो मूल अधिकार जो सवाल उठाने का जो मूल अधिकार है, संविधान की जो मूल अधिकार है, उन अधिकारों पर आज रोंगने का काम भाजपा कर रही है।
Uh, functioning only for one purpose, to suppress the entire voice of the opposition and to suspend maximum people, those who are raising the issues of the people and the security. This is the thing is happening. Because this type of the parliament is actually our impression is that parliament is for discussion and debate, but near now the parliament is for suspension of opposition members. That's all.